दुनिया दी अनोखी जंगल लड़न वाले सारा गड़ी दे 21 शहीद फोजियानू आखिर का डेड़ सदी बाद उससे थांदे उत्ते सनमान दित्ता जावेगा जिस थांदे उत्ते उनाने शहादत प्रापत कीती सी उससे थांदे पाकिस्तान देवेच यादगार बनेगी 12 स देखनवाले देश दुनिया दे साड़े सारे दर्शकांदा बहुत-बहुत स्वागत है खालस प्राइम स्टोरी देनाल मेहर शरनक और आज इस खास स्टोरी देवेच आपां जिते ए ताजा खबर थोनों दसांगे उत्ते ही ओस जंग दे कुछ अंशने टेड़े ओवी थ गाल से दिखायाइसी कारणामा दिखायाइसी के ब्रीटिश सांसद ने झवी खड़े होके जड़ांड हैगे स्तैंडिंग ओवेशन दिता सी इक सनमान दिता सी आतें दुनिया दा एक वड़ा जड़ा पूरसगार है ऑर इना 21 शहीद फजई Alems सब तो वड़ा वीरता पुर्स का रहेड़ा ओ मिलया सी। पाकिस्तान दे खेबर पक्तूनवा दे विच्छ सारागडी चौंकी जित्थो छत्ती सिख रेजिमेंट दे 21 सिख योदया ने 12 स्तंबर ठाना सुस्तानवे नू जंग लड़ दे शहादत प्राप्त कीती सी उथे हो दार दा उदकाटन कीता जावेगा शहीदी वाले देन ही सिखरीती रवाज्जा दे मुताबे कीता जावेगा हाला के होन तको ना शहीदान या यादगारा पारत पाकिस्तान एथो तके बरतानिया वरगे मुलकां दे विच्छ भी बणियाने परे पहली वरी होगा जदों असल शहादत वाली था ते उस सारी केती जावेगी मंगलवार नू पिशावर दे वेच मिटिंग होई सी कल मिटिंग होई जिदे विच फैसला ले आ गया के यादगार दे थम तेशी दादे ना उस सारे जानगे फिर रस्मी तौरते उदकाटन होवेगा नौ स्तंबर तों एथे समागम शुरू हो जानगे उदका आटन बारा स्तंबर नू पिश्यावर दे गुरद्वारा पाई जोगा सिंग तो पॉंचे पांच प्यारां दी हाजरी वेच होवेगा सारागडी फाउंडेशन दे परदान सनी सिंग ने दसया के अंग्रेजान दी राज तोरा ने लाखा काफी गडबडवाडा सी एथे दो केले हान एक हिंदू कुष पहाडा दी समाना रेंज ते लोखाट आते दूसरा सुलेमान रेंज ते गुलस्तान है एथे दो में एक सिगनल टावर भी बनाया गया सी जित्तों हेलियोग्राफिक पर नाली राही सुनेहें पे जे जान दे सी उना दसना के इसे चौंकी तो ही हौलदार इश्यर सिंग दी अगवाई दे विच छती सिक रेजिमेंट दे 21 जवाना ने जंग लड़ी सी उना दसया के पामें बाद विच ततकाली सरकार ने शीदां दी याद विच लोख हार्ट फोट दे सामने यादगार बनाया इसी पर होन यादगार असल पोस्ट ते बनाया जावेगी पाकिस्तान दे विच से यादगार तो इलावा ओस विले दी सरकार ने सारागडी दे शीद फोजियां दी याद व पार्किस्तान दे खैबर पक्तूनवा दे विचे डी सारागडी चौंकी है उत्थे होया सी अते ओना शी दन्दे ना ते गुरुकी नगरी अमने सरदे टाउन हॉल दे विचे क स्कूल ते एक गुर्ध्वारा वी स्थापित कीता गया गुर्ध्वारा हाले भी उत्थे है पर स्कूल नू टाक्यों थे सारागडी पार्किंग बना दती गई है स्कूल नू एससे ना ते माल मंडिच तबदील कार दता गे तो इलावा अक्षे कुमार्धी फल्म केसरी वी सारागडी दे शिही अधारत दसी जानती है पर उदे विचे फैक्चुल किन्निक सचाई है सही तरीके नल बनाए गई है एता होन इतहासती पर चोल करन वाले ही जान देनी असी कुछ नहीं कह सकते हुन थोन दास देयां के सारागडी दे विचे जहां की होया सी के उनना इकी फौजियानू सिख शहीदानू एना सनमान दता जान दै सारागडी दी जंग दा की इतहासी प 12 स्तम्बर 1497 दी स्वेर सी 8 वजे सारागडी के लिए दे संत्री ने दोड के अंदर खबर देती के हजारा पठाना दा एक लशकर चंडियां ते निजियां दे निशाना दे नाल उत्तरवल्लों सारागडी के लिए वाल वादर है उना दी गेंटी 8,000 तो 14,000 दे विचाले स अंदाजा लासाग देओं एक पासे एकी दूसरे पासे आठ तू चौदा हजार हाला के एस तो भी असामी जंग चमकौर दी जंग मन्नी जांदी है जिते बहुती काट गेंटी देविच सिक योद्याने दास लख तो वद मोगल फौजा दा टकरा कीता सी खैर संत्री नू फौरण अंदर बुलाया गया फौजी यांद एक वाई कर रहे हवलदार इशर सिंग ने सिगनल मैन गुर्मक सिंग नू आदेश दिता के नेड़े दे किले लोग हाट देविच दानात अंग्रे जदकार यानू तुरंत हलाता तू जानू करवाया जावे त पुछो के की होकम है करनल हाटन ने होकम देता होल्ड जौर पोजीशन यानि के अपनियां थामाते डटे रहो एक कंटे अंदर किले नू तिनने पास्यां तो केर लिया गया और खजया दा एक फौजी हाथ विच चिटा चंडा लेके किले वालवा देया उनने चीक के कहा के साधी तो आडे नाल कोई जंग नहीं है साधी जंग अगरेजा दे नाल है तुसी गणती विच बहुत काटों मारे जाओंगे हते अर्शोट देओ असी तोड़ा ख्याल रखांगे तो अनुछ रख्यात निकलन दा रा दे मांगे यानि के जदो सिख फौजियां ने अपनि लड़ना या बाद विच ब्रेटिश फौज दे मेजर जनरल जैम्स लंट ने इस जंग दे बारे लिख्या है कि इशर सिंग ने इस पेशकर्ष दा जवाब और कजया दी ही पश्तो पाशा दे विच दिता बहुना दी पाशा ना सिर्फ सक्त सी बलके गाला दे नालवी पर करांगे यानि के उनना फौजिया ने सेख फौजिया ने ओस जमीन नूं अंग्रेजां दी मन्या ही नहीं ओस नूं महराज रंजीत सिंग दी मन की लड़े सी तेहुने वी जानना पाउगा के ओर्क जई ने जड़े पठान सी ओस सारागड़ी दे किले ते कबजा क्यों करन करना चौंदे सी अंग्रेजा नाल जांग क्यों करना चौंदे सी सारागड़ी दे किला पाकिस्तान दे उत्तर पच्छमी सरहदी खेतर कोहाट जिले विच करीब साथ हजार फोट दी उचाई ते आज तक किसे भी सरकार्दा राज नी हो सक्या ठारा सो असीदे दहा के होया ते उनानु गुलिस्तान लौक हाट ते सारागड़ी दे वेच तेन छोटे किले बनाओं दी मन्जूरी मिलगी पर स्थाने कोर्कजई लोका ने इसनु कदे पसांद नी कीता है समझा ता उनानु पसांदी नी आया ओना टिकाने ते लगातार हामले कार दे रहां दे सी खाटे गुलिस्तानु सारागड़ी तों वाख कर देता और कजहिया ने फिर फाइरिंग शुरू कर दती पहला फाइर ठीक तड़के नौ वजे कीता बारा स्तंबर नू ठारा सोस्तान में दे वेच सारागड़ी जंगते पर सिद किताब लिखी गई या दा आइकन बैटल सारागड़ी इना नू इस किताब नू लिखिया ब्रिगेडियर कमल जीत सिंग ने उदास देने के हवलदार इशर सिंग जना दी अगवाई दे विच्छे सारागड़ी जंग लड़ी गी उनना ने अपने जवाना नू कहन दे होकम देता कि गोडी ना चलाई जावे पठा पठाना दे साथ फोजी मारेगे सिखावलनों सिर्फ एक स्पाही पगवाण सिंग दी मौत होई हालांके नायक लाल सिंग बुरी तरह जखमी होगे सन इस सब हो रहा सी जंग चाल रही सी पूरे पूरा ब्यान असी नहीं कर सकते क्योंकि फिर बहुत लंबी चौड़ी गाल कांददी नीती हेठांदे पत्थरांदे प्लास्टर नूँ पुटना शुरू कर दता इस विचाले इशर सिंग अपने चार लोकानू के लिए दे मुख हाल विच लैके आये जदके ओ खोद उपरों फायरिंग कर दे रहे पर पठान फेर वी किलेदियां कंदांदे हेठ ल पुरियाने पर अंग्रेजा देवलनों कोई वी मदद सिख फोजियां तक नहीं पहुंची आखिरकार कई कांटेयां दी जांगतो बाद इशर सिंग दी पल्टन वी शही दी प्रापत कर गई गुर्मक सिंग जड़ेके संकेतक पाशा समझ दे सान जड़ेके लगातार इना ने फिर बंदूख चक्की ते कल्याने गोली चलोंदेया कट्टो काट वी पठान ते रिकार देते पठाना ने फिर लड़ाई खतम करन देली पूरे किलेनू अगला देती चत्ती सिख पल्टन दे आखरी जवानने हथे आर सुटन नाणो बेतर अपनी जान गोणा जिदे विच सिखां दे वल्लों बाई फॉजी शहीद होए पठाना दे एकसो असीतों दोसो बंदे मारे गे करीब 600 लोके नां दे जखमी होए सिखां ने एननी तड़ा तड़ गोली बारी कीती एक दन बाद ही ए औरक जई एस सारागडी किलेतों पाच केसान 14 स्तंबनों को हाटो 9 माउंटन बैटरी ओथे अंगरेजां दी मददेले पाउंची पठान हालेवी सारागडी दे किले विच मजूद सान ते उनाने तोपानाल गोले दागणे शुरू कार दते रिज ते अंगरेज फोजियाने फिर जबर 10 थामला किता सारागडी ने पठ 14 स्ता किले तों अंगरेज अफसरा ने अपनिया अखा नाल देख्या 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 रहे पर कुछ नी कर सके सिर्फ अखांदे नाल देख्या रहे मदद लेई कोई अंगरेज नी पाउंची आ अंगरेजाने दसे आ कि पठान एन्निक वड़ी गंती विच सन केसी चौ अंग नों दुनिया दे सब्तो वड़े लास्ट स्टैंड्स दे विच था आ देती गई जोद इना सिख्या दी कुरबानी दी खबर लंदन पॉंची ता उस विले बरतानिया संसद्था सेशन चाल रहा सीते फिर सारे मेंब्राने खड़े होके 21 फौजिया नों स्टैंडिं ते मान है एक एंच कोई अतकतनी नहीं है कि जिस फॉज दे विच सिख स्पाही लड़ रहे होण उसनों हराया नहीं जा सकदा इस तो इलावा 21 सिख फॉजियां नू सब तो वड़ा वीर्ता पुर्सकार देता गया जिदो महराणी विक्टोरिया नू एक खबर मिली ता उन्ह दायलान कीता जो कि बरतानियां डा सब तो वड़ा वीर्ता-पॉर्सकार है सोनर शहीद फॉजियां दी सिख फॉजी जड़े के जम बास तरीके दिना लड़े बहुती बहादरी दिना लड़े वीर्ता दिना लड़ी लड़े शहीदियां प्रापत कर गए आउंधी 12 बरनू उननादा शीही दे दिहाड़ाई उनस सार्यांदी शहादत नू असी विस्लाम कर देहाँ खालस प्राइम स्टोरी देखनवाले सारे दर्शकादा तानवाद